हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ super soft chocolate truffle cake की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और मैं इसे एकदम बेसिक Ingredients के साथ बनाऊंगी और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले cake बनाने के लिए मैं यहाँ पे टिन को रेडी कर लूँगी। तो मैंने इसे घी से ऐसे ग्रीस कर लिया है और एक चम्मच मैदा डाल के इसे मैं ऐसे अच्छे से इसको अच्छे से डस्ट कर लूँगी और जो भी एक्स्ट्रा था हमारा मैदा उसे मैंने ऐसे निकाल लिया है। एक बाउल लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा, आधा कप चीनी, दो चम्मच cocoa powder, baking powder एक चम्मच, आधा चम्मच baking soda और एक चुटकी नमक। इन सभी ड्राई Ingredients को हम लोगों को अच्छे से छान लेना है कि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे। ये देखिए, और इसे मिला लेना है। तो ऐसे मिला लें। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी कटोरी ली है, इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच coffee powder और एक चम्मच के बराबर गर्म पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसे भी हम लोग cake में यूज़ करेंगे अभी। तो ये मैंने ऐसे घोल लिया है इसे। और ये हमारा जो ड्राई मिक्सचर है इसमें मैं डाल रही हूँ 1/4 कप ऑयल। आप लोग चाहे तो इसमें butter भी डाल सकते हैं या घी, जो भी डालना चाहे डाल सकते हैं। और इसे ऐसे मिला लें एक बार। और ये जो मैंने कॉफ़ी मिक्स बना के रखा था इसे भी डाल लें। और यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है, इसे थोड़ा-थोड़ा डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक ही बार में पूरा ना डालें, ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा जो बैटर है रेडी है। इसमें डालूंगी लास्ट में एक चम्मच vanilla essence और इसे भी मिला लें। तो ये देखिए हमारी जो कंसिस्टेंसी है ये इतनी होनी चाहिए। तो इसे मैं डालूंगी जो cake हमने टिन रेडी किया था उसमें, और फिर इसे थोड़ा टैप करने के बाद इसे मैं अवन में डालूंगी। अवन को हमने पहले ही प्री हीट कर लिया था पंद्रह मिनट, और फिर मैं इसे बीस से चालीस मिनट तक बेक होने के लिए मैंने छोड़ दिया है। तो ये देखिए हमारा जो cake है वो बेक हो रहा है। तो थर्टी मिनट्स बाद जो ये हमारा cake है वो एकदम अच्छे से बेक हो गया है, अच्छे से फूल गया है। तो इसे थर्टी मिनट्स बाद मैंने ऐसे निकाल लिया है। एकदम सावधानी से निकालना है इसको क्योंकि बहुत गर्म रहता है। और टूथपिक की हेल्प से मैंने इसे ऐसे चेक करके देखा तो ये एकदम परफेक्ट पक चुका है अंदर से।
तो इसे ठंडा होने देंगे। मैंने यहाँ पे milk chocolate लिया है। आप लोग इस यहाँ पे डार्क compound भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं डबल लेयर मेथड से इसको मेल्ट कर रही हूँ। तो ये हमने मेल्ट कर लिया है और उसे ठंडा होने के लिए हमने रख दिया है। हमारा cake ठंडा हो गया है तो इसे मैं डीमोल्ड कर लूँगी ऐसे नाइफ़ की हेल्प से। और फिर ये देखिए हमने इसको ऐसे निकाल लिया है। एकदम स्पॉन्जी cake बना है हमारा। तो इसका जो मैं अपर लेयर है, इसको ऐसे एक्स्ट्रा जो है, जो ज़्यादा फूल गया है, उसे निकाल दूँगी। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना स्पॉन्जी बना है। देखिए कितना जालीदार, एकदम स्पॉन्जी स्पॉन्जी दिख रहा है। तो ये हमारा जो cake है वो एकदम परफेक्ट कुक हुआ है। ये देखिए। तो अब मैं इसे लेयर्स में कट कर रही हूँ। ये बहुत ही छोटा सा cake बनाया है मैंने। तो इस तरह से बीच से कट करने के बाद मैं इसमें sugar सिरप डालूँगी। Sugar सिरप बनाने के लिए हम लोग ने एक एक चम्मच sugar लिया है और उसमें एक चम्मच पानी डाल के मैंने इसका एक सिरप रेडी कर लिया है और इसे इस तरह से मैं पूरे cake में डाल लूँगी। इससे जो है बहुत ही अच्छा मॉइस्चर आएगा cake में। और ये जो हमने मेल्टेड चॉकलेट था उसको भी ऐसे स्प्रेड कर लिया है और जो सेकंड लेयर है उसे भी सेम मेथड से, सेम तरीके से ऐसे चॉकलेट को ऐसे अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी चारों तरफ। और इसे मैं फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। और पंद्रह मिनट बाद इसे आप अपने मन चाहे तरीके से गार्निश कर सकते हैं। तो मैं यहाँ garnishing के लिए चॉकलेट यूज़ कर रही हूँ। चॉकलेट को मैंने ग्रेट करके इसमें यूज़ किया है। तो ये हमारा super soft chocolate truffle cake ready है। आप लोग भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, तो ये देखिए एकदम सुपर सॉफ्ट और मॉइस्ट cake है। आप लोग भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये cake की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक शेयर ज़रूर करिए। Thank you.